Namaskar Kisan Bhaiyon, मैं Pradeep Enviro Green FPO में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम lemongrass ki kheti के बारे में बात करेंगे। तो इसमें आपको लेमन ग्रास की खेत से बाज़ार तक की पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी, तो वीडियो को पूरा ज़रूर दें। वीडियो को शुरू करने से पहले जिन किसान भाइयों ने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो वो लोग सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल आइकन का बटन है उसको भी दबा लें ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि लेमन ग्रास है क्या। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, लेमन ग्रास एक झाड़ीनुमा पौधा होता है। इसमें जो है लेमन ग्रास में 75% जो है सिट्रल मौजूद रहता है, जिस वजह से इसमें नींबू की खुशबू आती है और इसकी पत्तियों को चाय बनाने में भी इस्तेमाल हम करते हैं और इसकी पत्तियों से जो हम तेल की प्राप्ति भी होती है और उस तेल का जो उपयोग होता है वो सौंदर्य प्रसाधन की चीज़ें बनाने में, उच्च कोटि के जो इत्र रहते हैं, साबुन और जो पेय पदार्थ वगैरह रहते हैं, उनको बनाने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। तो कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में इसका उपयोग, इसकी डिमांड बहुत ही ज़्यादा रहती है। तो किसान भाइयों, इसको बेचने में, इसकी मार्केटिंग करने के लिए आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। आप बेशक इसकी खेती कर सकते हैं बिना किसी झिझक के। इसके कुछ फ़ायदे हैं, इसकी खेती हम क्यों करें, तो सबसे पहले जान लेते हैं। देखिए, लेमन ग्रास पहली बात तो है कोई भी प्रकार का, किसी प्रकार का जंगली जानवर हो चाहे वो पालतू जानवर हो, वो आपका जानवर इसको घास को नहीं खाएगा, इसको नुकसान नहीं करेगा। और दूसरी चीज़ क्या है कि तो इसी वजह से आपको क्या है, किसी तारबंदी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मतलब कोई एक्स्ट्रा खर्चा करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और दूसरा पॉइंट क्या है कि लेमन ग्रास को आप बंजर ज़मीन में भी उगाया जा सकता है, जहाँ पर पानी की कम ज़रूरत पड़ नहीं है, पानी की मात्रा बहुत कम है, वहाँ पर भी हम लेमन ग्रास की खेती बहुत ही सफलतापूर्वक कर सकते हैं। तीसरा फ़ायदा इसका ये है कि लेमन ग्रास जो है एक बहुवर्षीय फसल है, मतलब एक बार आपको प्लांटेशन करना है, एक बार पौधारोपण करना है और इसके बाद आप जो है लगभग पाँच साल तक आपको इससे फसल मिलती रहेगी। पाँच साल तक आपको दोबारा, पाँच साल के बाद ही इसको आप दोबारा प्लांटेशन कर पाए, पर कर सकते हैं। बहुत ही कम देख कम देख रेख में और बहुत ही ज़्यादा लाभ इसमें मिल जाता है। लगाने के समय की अगर बात करें तो इसको फरवरी से लेकर अक्टूबर तक आप किसी भी महीने में लगा सकते हैं। और इसको लगाने से पहले आप जो है खेत की तैयारी करेंगे तो खेत की तैयारी में आप जो है गोबर की खाद जितना भी आपको मिल सके उतना आप डाल सकते हैं। बहुत ज़्यादा खाद की इसमें आवश्यकता नहीं रहती है। और अगर रासायनिक तरीके से करना चाहते हैं तो आप इसमें जो है एन पी के वगैरह का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर प्रजाति की बात करें कि कौन सी वैरायटी लगाई जाए तो इसमें लेमन ग्रास में कई वैरायटीज़ आती हैं, लेकिन सबसे अच्छी वैरायटी जो है आप कृष्णा वैरायटी ही लगा सकते हैं, सबसे अच्छी वैरायटी है वो। इसकी जो रोपण की विधि है तो उसकी अगर बात करें तो प्रति एकड़ में सबसे पहले तो आप जान लें कि बीस हज़ार पौधा आप लगाइए, लगा सकते हैं प्रति एकड़ में। और इसकी जो रोपण का जो तरीका रहेगा वो डेढ़ फीट से डेढ़ फीट, मतलब डेढ़ बाई डेढ़ फीट की डिस्टेंस पर आपको जो प्लांट से प्लांट की दूरी, मतलब पौधे से पौधे की दूरी रखेंगे वो डेढ़ फीट रखेंगे। और इसमें जो लाइन से पौधे लगेंगे तो लाइन से लाइन की दूरी जो रखते हैं वो भी डेढ़ फीट रखते हैं।
और जो पौधे को जो है तीन से चार सेंटीमीटर की गहराई में हम लगा देंगे। और किसान भाई सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि लगाने के बाद पूरा पौधा आपने रोपण कर दिया है पूरे खेत में, इसके बाद आपको पानी जो है तुरंत देना है। तो अब इसका मेथड क्या है कि या तो आप रोपण करके तुरंत इसमें पानी दे दें आप खेत में, या पहले पानी दे के तब भी आप इसका रोपण कर सकते हैं खेत में, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। अब इसमें अगर इरिगेशन की बात करें कि हमें इसमें पानी कितना देना है, कब देना है और कितने पानी की ये इसको आवश्यकता पड़ती है, तो सबसे पहले जो आपको बताना चाहूँगा कि गर्मियों के समय में इसमें आप तीन से चार पानी महीने में आपको देने होते हैं और बारिश में आप आवश्यकता के अनुसार आप इसमें पानी दे सकते हैं और सर्दी में आपसे एक से दो पानी पर्याप्त हैं। इतने ही पानी में आपकी बहुत ही अच्छी तरह से फसल तैयार हो जाएगी, बहुत ही अच्छा प्रोडक्शन आपको इसमें मिल जाएगा। और फसल लगाने के बाद इसकी जो कटाई की अगर बात करें, इसकी हार्वेस्टिंग की बात करें तो तीन से चार महीने बाद इसकी हार्वेस्टिंग शुरू हो जाती है और साल में लगभग जो है हम तीन से चार हार्वेस्टिंग इसकी कटाई जो है ले सकते हैं। कटाई करते समय हमें क्या करना पड़ता है कि जो पौधे को जो है दस से बारह सेंटीमीटर ऊपर से काट लिया जाता है, मतलब जहाँ से पत्तियाँ शुरू होती हैं वहाँ से हम पौधे की कटाई करते हैं, बाकी का नीचे का पार्ट वो रूट्स वैसे ही रहने देते हैं। और हर कटाई के बाद, हर हार्वेस्टिंग के बाद में हमें इसको खाद देना है और पानी देना है तुरंत। जैसा कि जैसा कि आप इस वीडियो में भी देख रहे हैं, ये जो फसल आप अभी देख रहे हैं ये लगभग डेढ़ से दो महीने पुरानी ये फसल है। मतलब अभी डेढ़ से दो महीने पहले इसकी कटाई हुई थी। अभी आप इसकी हाइट देख सकते हैं कितनी हाइट इसकी हो रखी है और कितना बढ़िया मतलब ग्रीन एकदम फसल आपको दिख रही है। तो बहुत ही आसान तरीका है इसमें और कोई मेहनत भी नहीं है। इसमें कटाई करने के बाद अभी तक इसमें किसी प्रकार की खाद भी नहीं डाली है, लेकिन फिर भी इसकी ग्रोथ आप देख रहे हैं कितना हाइट इतनी हो गई है। पूरा खेत जो है एकदम ग्रीन है, एकदम भरा हुआ खेत है, कहीं पे बिल्कुल जगह नहीं है। अब इसकी पैदावार की अगर बात करें किसान भाइयों तो, तो इसमें जो है पैदावार हमें मिलती है वो दो तरह की पैदावार मिलती है। या तो हम इसका पत्तियों का तेल निकाल सकते हैं और वो मार्केट में बेच सकते हैं, या दूसरा जो है हम पत्तियों को सुखा के और उसको जो है कुट्टी के फॉर्म में, जो चारे वाली मशीन होती है उसे कुट्टी कर लेते हैं, कुट्टी के फॉर्म में सुखा के बढ़िया से पैकिंग करके इसको हम बाज़ार में बेच सकते हैं। और इसमें अगर हम तेल की पैदावार देखें तो प्रति एकड़ से हमें अस्सी से सौ किलो तेल जो है प्राप्त होता है पूरे वर्ष में। एक वर्ष में जो हमें अस्सी से सौ किलो तेल की प्राप्ति होती है। तेल का जो अभी वर्तमान भाव की अगर हम बात करें तो पंद्रह सौ रुपये किलो का तेल का भाव चल रहा है। तो अगर सौ किलो आपका तेल आता है, पंद्रह सौ रुपये के हिसाब से अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं, उसको गुणा कर देते हैं, तो एक लाख पचास हज़ार रुपये प्रति एकड़ की कमाई होती है। और अगर हम तेल ना निकालें, ठीक है, तो पत्तियाँ सुखाकर अगर हम बेचना चाहते हैं तो हार्वेस्टिंग करने के बाद में इसकी पत्तियाँ जो है कुट्टी फॉर्म में कर ली जाती हैं। इसके बाद जो है इसको सुखा दी जाती है, पूरी तरह से ड्राई कर ली जाती है। ड्राई जो है हम छाँव में ही ज़्यादा करते हैं ताकि कलर इसका बना रहे और क्वालिटी मेंटेन रहे, इसमें कलर भी बना रहे और खुशबू भी आती रहे।
तो सूखी पत्ती का जो उत्पादन जो रहता है वो लगभग पूरे वर्ष में आपको छः टन के आसपास, मतलब छः हज़ार किलो के आसपास सूखी पत्ती का उत्पादन आपको प्राप्त होता है प्रति एकड़ में प्रति वर्ष। और उसका अगर मार्क बाज़ार भाव की बात करें तो पच्चीस से तीस रुपये किलो के भाव में ही अगर हम बाज़ार में बेचते हैं तो हमारा जो है तीस रुपये के हिसाब से छः हज़ार के जी का अगर हम मल्टीप्लाई का गुणा करते हैं तो एक लाख अस्सी हज़ार रुपये हमारा ये इससे इनकम होती है प्रति वर्ष। और किसान भाई अगर तेल निकालने की बात है तो तेल जो मेंथा वाला जो साधारण टैंक रहते हैं, आप उसी से इसका लेमन ग्रास का भी तेल जो है निकाल सकते हैं। उसी से वो जो ऑयल डिस्टिलेशन यूनिट रहती है उसी से सेम प्रोसेस है, जिस तरह से मेंथा का तेल निकलता है उसी तरह से इस लेमन ग्रास का भी तेल निकलता है और उतना ही समय लेता है लगभग। इसके अलावा भी किसान भाइयों आप इससे इसकी पौध बेचकर, मतलब इससे जो आप प्लांटेशन करेंगे प्रथम वर्ष में, तो प्रथम वर्ष में ही इसमें जो है नए कल्ले फूटते हैं। जैसे कि ये देख रहे हैं आप पूरा हमने इसमें क्या एक पौधा लगाया था, अभी आप देख रहे हैं पूरा बंच बन गया है ये, मतलब एक पौधे से सौ पौधे, डेढ़ सौ पौधे, दो सौ पौधे बन जाते हैं। तो आप वो पौधे भी बाज़ार में निकाल के बेच सकते हैं। तो ये इससे पौधे बेचकर आप ये अतिरिक्त आय कर आय कर सकते हैं। और एक बात आपको जानकारी के लिए बताना चाहता हूँ किसान भाइयों, इसको जो लेमन ग्रास है ये तीन तरह से बाज़ार में बेच सकते हैं। सबसे पहले तो तेल हम निकाला, हमने तेल बाज़ार में बेच दिया इसका। और दूसरा इसकी पत्तियाँ को सुखाकर जो है जो है लेमन ग्रास की चाय वगैरह या हमारे यहाँ से बाहर विदेश में भी भेजी जाती है, तो सुखाकर कुट्टी फॉर्म करके कुट्टी में सुखाकर भी हम इसको बाज़ार में बेच सकते हैं। और तीसरा क्या, इसका पाउडर भी बनता है, जो सूखी पत्ती रहती है उसको पीस लिया जाता है, तो पीसने के बाद में पाउडर फॉर्म में आ जाता है वो, तो उसकी भी डिमांड मार्केट में रहती है, तो उस तरह से भी आप इसको सेल कर सकते हैं। कोई भी किसान भाई अगर लेमन ग्रास की खेती करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में नंबर आपको मिल जाएगा, उस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। किसी किसान भाई को पौध सामग्री अगर चाहिए तो उनको उपलब्ध करा दी जाती है। पूरे भारत में हम डिलीवर करते हैं पौध सामग्री लेमन ग्रास की, और अन्य औषधि फसलों के बीज या पौध सामग्री भी हम भेजते हैं। और अगर आप बायबैक एग्रीमेंट के साथ लेमन ग्रास की खेती करना चाहते हैं या अन्य किसी औषधि खेती करना चाहते हैं तो आप संपर्क कर सकते हैं। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आपको स्क्रीन पर भी डिस्प्ले हो नंबर है हो रहा है, वहाँ पे भी आप कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी औषधि फसलों की वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल पे अपलोडेड हैं, आप चाहें तो उनको भी देख सकते हैं। अगर किसी भी खेती में आप रुचि रख सकते हैं रखते हैं तो आप वो है खेती वीडियो देख सकते हैं, जानकारी भी ले सकते हैं। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कॉल करके कोई, कोई भी जानकारी भी आप ले सकते हैं। आशा करता हूँ किसान भाइयों आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आएगा और इसको जो है आप दूसरे किसान भाइयों के साथ भी वीडियो को शेयर करिए, भेजिए और वीडियो को लाइक भी करिए। मिलते हैं फिर इसी तरह की नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।